नमस्कार दोस्तों, all tet taiyari चैनल में आप सभी मित्रों का फिर से एक बार स्वागत है। दोस्तों, अभी मैं आप सभी के बीच में कुछ महत्वपूर्ण चर्चा करने के लिए उपस्थित हुआ हूं, जो बिहार शिक्षक बहाली से संबंधित है। आप सभी के बीच में व्हाट्सएप से लेकर के, फेसबुक से लेकर के, यूट्यूब, अन्य सभी ग्रुप में काउंसलिंग को लेकर के बहुत ही दुविधा हो रही है। कोई कहता है ऑनलाइन काउंसलिंग होना चाहिए, कोई हमारे साथी कहते हैं ऑफलाइन काउंसलिंग होना चाहिए। तो साथियों, अभी आप सभी इतनी जल्दीबाजी ना करें, क्योंकि दिसंबर ctet का जो केस है उसका बहुत ही अहम भूमिका होगा इस शिक्षक बहाली में। यदि दिसंबर ctet अभ्यर्थियों को जीत मिलती है तो फिर उनसे फॉर्म लिया जाएगा, फिर कब तक ये बहाली पूरी होगी उसका अनुमान लगाना बहुत दूर की बात है। तो साथियों, इतनी जल्दीबाजी ना करें, आपस में ना लड़ें, जो होगा आप सभी के हित में अच्छा ही होगा, जैसे पहले से होता हुआ आ रहा है। साथियों, उसी बीच में मैं आप सभी को बता दूं कि STET का आप सभी को पता है कि रिजल्ट पे स्टे लगा दिया गया है। इसी तरह डीएलएड वाले भाई डबल बेंच में जा रहे हैं, डायट पीटीसी का मामला है, बहुत कुछ है अभी। तो साथियों, मैंने आप सभी के बीच में अभी 2012 नियमावली जो है उसको लेकर के उपस्थित हुआ हूं। आप इस नियमावली को ध्यानपूर्वक देखिए, समझिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, क्योंकि 2012 का नियमावली क्या कह रहा है शिक्षक बहाली को लेकर के, काउंसलिंग को लेकर के, इस बात को भी जानना बहुत जरूरी है। तो साथियों, आप इस वीडियो में अंतिम तक बने रहिए, क्योंकि यह वीडियो लंबी होने वाली है और बीच-बीच में इस तरह का पॉइंट है जहां आप वीडियो को भगाएंगे आगे तो आप उससे वंचित रह जाएंगे। इसलिए मैं आप सभी से विनम्र निवेदन करूंगा कि 10-15 मिनट निकाल के इस वीडियो को लास्ट तक देखने की कोशिश कीजिए। तो चलिए, आप देख रहे हैं सबसे ऊपर में लिखा हुआ है बिहार सरकार शिक्षा विभाग, अधिसूचना पटना, दिनांक देख सकते हैं आप, सबसे ऊपर में लिखा हुआ है 3/4/2012, 3/4/2012 में यह नियमावली लागू किया गया था। अब मैं पढ़ता जा रहा हूं और आप सभी ध्यानपूर्वक सुनिएगा। यदि बीच में आपको कहीं समझ में ना आए तो आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमसे प्रश्न कर सकते हैं।
बिहार नगर पालिका अधिनियम 2007 की धारा छियालीस, सैंतालीस एवं 419 के अधीन प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए राज्य के शहरी क्षेत्रों के प्रारंभिक विद्यालयों में शिक्षकों के नियोजन हेतु बिहार सरकार निम्नलिखित बिहार नगर प्रारंभिक शिक्षक नियोजन नियोजन एवं सेवा शर्त नियमावली 2012 बनाते हैं। बिहार नगर प्रारंभिक शिक्षक नियोजन एवं सेवा शर्तें अब क्या है, इसके बारे में यहां से बताया जा रहा है। प्रस्तावना एक, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 क के अंतर्गत 6 से 14 वर्ष के बच्चों की शिक्षा उनका मौलिक अधिकार है। साथ ही बच्चों के मुक्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 1 अप्रैल 2010 से लागू भी हो गया था। इस प्रकार का प्रश्न भी CTET अन्य सभी टेटों में पूछा जाता है। कहीं आप इंटरव्यू में भी जाएंगे तो इस प्रकार का प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब पारित किया गया था, तो आपके सामने में यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा होगा 1 अप्रैल 2020 से इसको लागू कर दिया गया था। आगे इस अधिनियम के अंतर्गत केंद्र सरकार द्वारा अधिसूचित शैक्षिक प्राधिकार राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षक परिषद NCTE के द्वारा प्रारंभिक विद्यालयों में शिक्षकों की नियुक्ति हेतु नई योग्यता निर्धारित की गई है। चौहत्तरवें संविधान संशोधन के आलोक में शहरी क्षेत्र की प्रारंभिक शिक्षा के नगर पालिका की संस्थाओं की भूमिका को महत्वपूर्ण मानते हुए शिक्षकों के नियोजन का कार्य नगर की संस्थाओं को पूर्व से ही सौंप दिया गया है। अतएव राज्य सरकार द्वारा उपयुक्त बिंदुओं पर सम्यक विचारों के उपरांत राज्य के नगर क्षेत्र के प्रारंभिक विद्यालयों में शिक्षकों के नियोजन हेतु हेतु यह नियमावली बनाई जा रही है। पहला, संक्षिप्त नाम विस्तार एवं प्रारंभ। यह नियमावली बिहार नगर प्रारंभिक शिक्षक नियोजन एवं सेवा शर्त नियमावली 2012 कही जाएगी। इसका विस्तार संपूर्ण बिहार राज्य में होगा और यह अधिसूचना निर्गत होने की तिथि से प्रभावी होगी। अब इन परिभाषाओं को हमें नहीं देखना है क्योंकि इससे हमें कुछ मिलने वाला नहीं है। हम आगे बढ़ते हैं और हमारे लायक जो इसमें चीज़ दिया गया है उसके ऊपर में चर्चा करते हैं, क्योंकि आप सभी को पता है कि ये जो कुछ नियम है वो सभी पे लागू है। दूसरे पे देख लीजिए प्रारंभिक शिक्षकों की कोटि। कोटि के ऊपर में भी आप सभी के ग्रुप में बहुत चर्चा होती है, तो इसको मैं देख लेता हूं। नगर प्रारंभिक शिक्षक निम्नांकित दो कोटि के होंगे। नगर प्रारंभिक नगर प्राथमिक शिक्षक, नगर के प्राथमिक विद्यालयों में नियोजन या नियोजित होने वाले शिक्षक। नगर प्रारंभिक शिक्षक, नगर के मध्य विद्यालयों में नियोजित होने वाले शिक्षक। चौथा वाला देख लीजिए, नगर शिक्षकों का ग्रेड। ग्रेड भी बहुत जरूरी है जानना, क्योंकि आप सभी ने जब फॉर्म अप्लाई किया होगा तो वहां पर ग्रेड मांगा जा रहा था। नगर के मध्य विद्यालयों तथा प्रारंभ प्राथमिक विद्यालयों में नियोजित होने वाले नगर शिक्षकों के पद निम्नांकित तीन श्रेणी ग्रेड में होंगे। नगर शिक्षक बेसिक ग्रेड, नगर शिक्षक स्नातक ग्रेड मध्य विद्यालय सिक्स टू एट, नगर शिक्षक प्रधानाध्यापक ग्रेड मध्य विद्यालय। प्राथमिक प्राथमिक के लिए नीचे दिया गया है, वो भी आप सभी देख सकते हैं। प्राथमिक विद्यालय का मध्य विद्यालय में उत्क्रमण के फलस्वरूप प्राथमिक विद्यालयों में नियोजित नगर शिक्षक नगर शिक्षक के अपने अपने श्रेणी ग्रेड हो जाएंगे। अब एक से पांच के लिए नगर शिक्षक के बेसिक ग्रेड में ये देखिए, अर्हता के बारे में भी कुछ यहाँ पर दिया गया है, जैसे कि न्यूनतम 50% अंकों के साथ उच्च माध्यमिक या इसके समकक्ष एवं प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्वितीय प्रशिक्षण जिस नाम से भी जाना जाता हो। यहाँ पर प्रतिशत की बात आती है कि कम से कम कितना होना चाहिए। ये कह रहे हैं 50% या नीचे आप देख रहे हैं न्यूनतम 45 अंकों प्रतिशत अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक या इसके समकक्ष एवं प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्वितीय वर्षीय प्रशिक्षण जिसका नाम जो भी हो। देखिए ये टेन प्लस टू की बात यहाँ पर की जा रही है, इससे कम नंबर आपका नहीं होना चाहिए। आगे हम लोग देख लेते हैं सिक्स टू एट की भी आप सभी के बीच में बहुत ही चर्चा होती है। इसमें भी कम से कम 45% अंकों के साथ बीए, बीएससी एवं शिक्षा शास्त्र में एक वर्षीय स्नातक बीएड जो इस संबंध में समय समय पर जारी राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद मान्यता मानक और क्रियाविधि विनियम 2002 के, दो के अनुसार होना चाहिए। तो यहाँ पर जो प्रतिशत की बात की गई है वो आप सभी के सामने में है। कम से कम पैंतालीस प्रतिशत अंक आपका बीए में या बीकॉम में होना चाहिए। आगे हम लोग चलते हैं, जिसका हमें इंतजार है, कैंप कैसे लगेगा, किस प्रकार से लगाया जा सकता है, पहले क्या होता था, उर्दू शिक्षकों, संस्कृत शिक्षकों, बंगला शिक्षकों का नियोजन, ये तो मुझे बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ है कि प्राथमिक एवं मध्य विद्यालय में उर्दू पदों पर बिहार मदरसा शिक्षा बोर्ड द्वारा प्रदत्त मौलवी आलिम अथवा उर्दू योग्यता रखने वाले इंटरमीडिएट में न्यूनतम 100 अंकों के उर्दू विषय में उत्तीर्ण होना अनिवार्य है।
आपका बारहवीं में सौ नंबर का उर्दू या संस्कृत होना चाहिए। आगे जो भी होगा आप सभी के लिए अच्छा होगा। बंगला में भी वही है। मध्य विद्यालय में स्नातक शिक्षकों का ग्रेड जो है वो भी इसी प्रकार से दिया गया है, इसको भी हम लोग नहीं देखेंगे। आगे हम लोग चलते हैं, niyojan के बात करते हैं। देखिए यहाँ पर विकलांग की बात की जाती है, दिव्यांग लोगों की, विकलांग नहीं दिव्यांग उनका नाम हो गया है, कैसे उनको दिया जाएगा। देखिए प्रारंभिक शिक्षक की प्रत्येक विषय अंशकालीन अनुदेशक सहित में तीन प्रतिशत दिव्यांग, जैसे दृष्टिबाधित को एक प्रतिशत, श्रवण बाधित को एक प्रतिशत और अस्थिजन्य दिव्यांग को एक प्रतिशत, एक एक प्रतिशत इनको सभी जगह दिया गया है। जहां तक आयु के बारे में आप सभी को पता है कि दस वर्षों का छूट सभी को मिला है। जैसे जनरल में जो सैंतीस साल के हैं उनका भी niyojan हो, हो जाएगा और अदर कैटेगरी में यदि सैंतालीस साल के हैं वो तो उनका भी हो जाएगा। इसमें कोई चर्चा करने की बात नहीं है। हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए मेधा सूची निर्माण के बारे में भी कई सारे साथी हमारे पूछते रहते हैं कि यहाँ पर क्या दिया हुआ है, इसको भी जानना बहुत जरूरी है साथियों। नगर के niyojan इकाई के स्तर पर मेधा सूची का निर्माण niyojan समिति के सचिव एवं प्रभारी जिला कार्यक्रम पदाधिकारी के द्वारा संयुक्त रूप से किया जाएगा, किंतु मुख्य उत्तरदायित्व niyojan समिति के सचिव की ही होगी, जिसके ऊपर में कार्रवाई करने की बात चल रही है कि अभी तक मेधा सूची प्रकाशित नहीं किए हैं तो सचिव के ऊपर में क्या होगा, कार्रवाई किया जाएगा। niyojan समिति के सचिव मेधा सूची की तैयारी हेतु स्थान एवं तिथि आदि तय कर दूसरे सदस्यों से आवश्यक सहयोग जरूर ले सकते हैं, ले भी रहे हैं। बेसिक ग्रेड के न, नगर शिक्षक के niyojan हेतु मेधा सूची का जो निर्माण होगा वो किस प्रकार से होगा ये देख लीजिए। मैट्रिक परीक्षा टेंथ का प्रतिशत प्राप्तांक जो भी है, इंटरमीडिएट परीक्षा का प्राप्तांक प्रतिशत और प्रशिक्षण परीक्षा में प्राप्त प्राप्तांक का प्रतिशत, उपयुक्त तीनों को जोड़कर तीन से भाग देने पर प्राप्त प्रतिशत अंक अभ्यर्थी का मेधा अंक होगा। ये वन टू फाइव के लिए है और उसमें क्या होगा फिर टीईटी का दो अंक मिलेगा। जैसे अप्रशिक्षित अभ्यर्थियों के मामले में कह रहे हैं कि क्रम दो में कह रहे हैं कि दो से भाग दिया जाएगा अप्रशिक्षित जो होंगे उनके में, लेकिन यहाँ पर इस बार कोई भी अप्रशिक्षित नहीं है। पहले ही जब आप फॉर्म अप्लाई कर रहे थे उस समय बिहार सरकार के द्वारा, शिक्षा विभाग के द्वारा कह दिया गया था कि इस बार किसी भी अप्रशिक्षित कैंडिडेट को बिहार शिक्षक बहाली में भाग नहीं लेना है।
आगे देखिए, यहाँ पर टीटी की बात आती है। हमारे साथी कई बार हमसे कॉल के माध्यम से, मैसेज के माध्यम से पूछते हैं कि कितना अंक मिलना चाहिए। आगे की जो बहाली होगी उसमें इसकी बाध्यता को भी खत्म कर दिया गया है। सिर्फ पास मार्किंग होना चाहिए आपके पास में। अभ्यर्थी के मेधा अंक में शिक्षक पात्रता परीक्षा के प्राप्तांक के आधार पर निम्न प्रकार अतिरिक्त मेधा अंक जोड़े जाएंगे। देखिए, यदि आपका गलती है तो आप इसके अनुसार सुधार करवा सकते हैं साथियों। नब्बे प्रतिशत यदि आपने टीईटी में अंक लाया है नब्बे प्रतिशत एवं उससे ऊपर, तो आपको दस अंकों का वेटेज मिलेगा। यदि आपने अस्सी प्रतिशत, पूरे अस्सी प्रतिशत लाया है तो आपको छह अंकों का मिलेगा, नब्बे से कम और अस्सी से ऊपर। सत्तर एवं अस्सी के बीच में यदि आपने लाया है तो आपको चार अंक वेटेज मिलेगा। उसी प्रकार यदि आपने पचपन प्रतिशत से ऊपर अंक लाया है एवं सत्तर प्रतिशत से कम लाया है तो दो अंक मिलेगा। यहां पर देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण बातें हैं। कल ही हमारे साथी ने मुझसे कमेंट के माध्यम से पूछा था कि पचपन प्रतिशत अंक है लेकिन वेटेज नहीं मिला है। साथियों, इसमें स्पष्ट लिख दिया है कि पचपन प्रतिशत एवं ऊपर, पचपन प्रतिशत जिसका है उसको दो अंक का वेटेज मिलेगा। किसको? जो अलग कैटेगरी से आते हैं, जैसे ईबीसी, एससी, ओबीसी, जिस नाम से भी आप जाने जाते हो उनके लिए। और साथ में बिहार के लिए जो हमारे हमारी महिला साथी हैं, महिला अभ्यर्थी हैं, उनको यहां पर छूट दिया गया है बिहार सरकार के द्वारा कि यदि उनका पचपन प्रतिशत अंक है और वो सामान्य कोटि से आती हैं या जनरल कोटि से आती हैं तो उनको भी दो अंक का वेटेज मिलेगा और बिहार शिक्षक बहाली में वह शामिल हो सकती हैं। ये सामान्य महिला की बात कर रहा हूं, जनरल महिला की। ये बिहार सरकार के द्वारा उनको एक तोहफा मिला है कि यदि आप शिक्षक पात्रता परीक्षा, चाहे वो राज्य स्तर की हो चाहे वो केंद्र स्तर की हो, आप सभी को पता है राज्य स्तर पे टीईटी होता है और केंद्र स्तर, केंद्र के स्तर पे मतलब CTET, सेंट्रल एलिजिबिलिटी टेस्ट जिसका नाम है, उसमें यदि महिला अभ्यर्थी जनरल कैटेगरी से आती हैं और उन्होंने बिरासी मार्क लाया है तो वह बिहार शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकती हैं। ये भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न था जिसका मैंने यहाँ पर साथियों जिक्र किया है। आगे देखिए, इस प्रकार शिक्षक पात्रता परीक्षा के अतिरिक्त अंक जोड़ जोड़ने के बाद अभ्यर्थी का जो कुल अंक होगा वही उसका मेधा सूची बनेगा।
हो गया दोस्तों। इसी प्रकार सिक्स टू एट में भी है, तो इसको पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप सभी समझ गए होंगे। सेम टू सेम वैसे ही है वन टू फाइव और सिक्स टू एट के लिए। आगे हम लोग इसी तरह आगे बढ़ते हैं, अब विषय पे आ जाते हैं, क्योंकि आप सभी, कई लोग कहते हैं 800 पे बना दिया मेधा अंक, कई कहते हैं 1500 पे बना दिया, तो कई कहते हैं 1800 पे बना दिया। देखिए चौथे नंबर पे, छठे नंबर पे आप देख रहे होंगे, प्राप्तांकों की गणना अतिरिक्त एवं ऐच्छिक विषयों के अंकों को छोड़कर की जाएगी। टेंथ क्लास में यदि आपने ऐच्छिक विषय के रूप में कोई सब्जेक्ट रखा है या अतिरिक्त, तो उसके छोड़कर ही उसकी गणना की जाएगी। किंतु किंतु यहां पर लगा दिया है, किंतु जहां ऐच्छिक विषय अनिवार्य होगा, टेंथ में यदि आपका ऐच्छिक विषय अनिवार्य है कि यदि आप उसमें फेल हो जाते तो आप फेल माने जाते, उसके बारे में यहां पर कह रहा है कि यदि ऐच्छिक विषय अनिवार्य विषय के रूप में हो वहां गणना की जाएगी। साथियों, जिन्होंने मध्यमा किया है बिहार में, उनके लिए यहां पर थोड़ी सी परेशानी जरूर उत्पन्न हुई होगी, क्योंकि जिन्होंने मध्यमा किया है उनका अंक niyojan इकाई ने घटा दिया है, क्योंकि वहां पर तो ओवरऑल जितने भी था विषय उसको जोड़ करके प्रतिशत दिया गया है बिहार संस्कृत शिक्षा बोर्ड के द्वारा। लेकिन niyojan इकाई को जो आदेश मिला है कि अतिरिक्त और ऐच्छिक विषय को हटा के ही आपको मेधा अंक प्रकाशित करना है, इसलिए उनका अंक थोड़ा सा कम हो गया होगा। तो दसवीं का आप सभी को पता चल गया होगा। अब हम लोग चलते हैं सातवें नंबर पर, यह बेसिक ग्रेड एवं स्नातक बीए बीकॉम, उसके बारे में यहां पर चर्चा की गई है कि बेसिक ग्रेड एवं स्नातक ग्रेड के शिक्षकों की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए प्रत्येक विषय में प्रशिक्षित एवं अप्रशिक्षित अभ्यर्थियों की मेधा सूची अलग-अलग तैयार की जाएगी। आरक्षण नियम के अनुसार प्रत्येक विषय एवं कोटि में सर्वप्रथम प्रशिक्षित अभ्यर्थियों का niyojan किया जाएगा। इस बार तो अप्रशिक्षित कोई है ही नहीं साथियों, तो इस पे, इसके ऊपर में चर्चा करना बेकार है। अभ्यर्थियों का niyojan किया जाएगा। अप्रशिक्षित एवं नियोजित शिक्षकों के सरकार द्वारा निर्धारित समय सीमा के में प्रशिक्षण प्राप्त कर लेने के लिए भी आ, कुछ उन्होंने कोर्स भी चलाया था पहले, तो चलिए जाने दीजिए इसको, इसको नहीं देखेंगे ज़्यादा। नगर niyojan समिति का गठन, इसके बारे में भी नहीं देखेंगे क्योंकि बहुत बड़ी लंबी वीडियो बन जाएगी। हम लोग चलते हैं उसी के ऊपर में जो हमारा प्रश्न है। क्या प्रश्न था? कैंप कैसे लगेगी। अब यहां पर देखिए, मेधा सूची अनुमोदित हो जाने पर उसे सार्वजनिक किया जाएगा। किसी प्रकार की आपत्ति हेतु पंद्रह दिनों का समय भी दिया जाएगा। प्राप्त आपत्ति का निराकरण कर एक सप्ताह में मेधा सूची को अंतिम रूप दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पर पंद्रह दिन कहाँ हो रहा है, यहाँ तो पंद्रह महीना हो गया साथियों। मेधा सूची निकालते निकालते पंद्रह दिन की बात की गई है, लेकिन पंद्रह महीना हो गया। जाने दीजिए, कोई बात नहीं। आगे हम लोग देखते हैं niyojan पत्र।
के बारे में क्या कह रहा है। niyojan इकाई को आवंटित पदों की संख्या के अनुरूप चयनित अभ्यर्थियों को समिति के सदस्य सचिव के हस्ताक्षर से निबंधित डाक के द्वारा, देख लीजिए बहुत बड़ी बात है, यहाँ पर आप सभी कैंप की बात कर रहे हैं, डाक के द्वारा niyojan पत्र भेजा जाएगा। डाक के द्वारा niyojan पत्र भेजा जाएगा। ये कौन कह रहा है? ये 2012 की जो नियमावली है बिहार में शिक्षक बहाली को लेकर के, वहां पे कहा जा रहा है। योगदान हेतु 30 दिनों का समय दिया जाएगा। अब जिसको डाक के द्वारा भेजा जाएगा उसको 30 दिनों का फिर समय भी मिलेगा, जिसका उल्लेख niyojan पत्र में होगा। जो आपको niyojan पत्र भेजा जाएगा घर पे, उसमें उसका उल्लेख भी होगा। देखिए, विद्यालय के प्रधान द्वारा niyojan पत्र की संपुष्टि niyojan इकाई से कराने के उपरांत niyojan अभ्यर्थियों का, नियोजित अभ्यर्थियों का योगदान स्वीकृत किया जाएगा। पहले पत्र आएगा, फिर उसके बाद स्कूल तक जाएंगे, फिर वहां से फिर niyojan इकाई में भेजा जाएगा, फिर वहां से सत्यापित किया जाएगा, फिर उसके बाद आपको योगदान मिलेगा, मतलब नियुक्ति मिलेगी। 30 दिनों के बाद रिक्त रह गए पदों पर पुनः रिक्ति की संख्या के अनुसार मेधा सूची के आधार पर niyojan पत्र फिर से निर्गत किया जाएगा। जब कोई साथी नहीं जाएंगे स्कूल में तो फिर से फिर 30 दिनों का चलेगा। तो इस तरह से होते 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 लगभग मुझे लग रहा है कि 2012 की नियमावली के अनुसार यदि शिक्षक बहाली हुई तो 2040-50 तक आप जा पाएंगे स्कूल में, जब तक आप बूढ़े हो जाएंगे, रिटायर भी हो जाएंगे और आपका मेधा सूची ब्लॉक में ही पड़ा रहेगा यदि इस तरह से होता है तो। क्योंकि प्रत्येक साथी को एक एक महीने का टाइम दिया जाएगा, तो आप समझ सकते हैं कि कितना समय यहाँ पर लग जाएगा। आगे देखते हैं, कैंप के बारे में आप लोग बात कर रहे थे, यहाँ पर देख लीजिए कैंप का कोई उल्लेख नहीं है, लेकिन उसके ऊपर मैं भी चर्चा करूंगा, अभी आप बने रहिए इस वीडियो में। niyojan किए जाने वाले अभ्यर्थियों के द्वारा योगदान के समय सिविल सर्जन द्वारा प्रदत्त, ओ यहाँ पर देखिए बहुत बड़ी बात है, स्वस्थ, स्वास्थ्य संबंधी प्रमाण पत्र देना अनिवार्य होगा। साथियों, कोरोना का समय चल रहा है, यदि आप अपने आप को अस्वस्थ महसूस कर रहे हैं तो ध्यान से रहिएगा, और जब आपकी बहाली होगी तो आपको अपना सर्टिफिकेट तैयार करके रखना होगा कि आपके अंदर में कोई इस तरह का बीमारी तो नहीं है, आप कोई बीमार तो नहीं है, आप किससे करवाएंगे जांच ये भी मैं बताऊंगा, लेकिन अभी आप लोग फिट रहिए, फिजिकली रूप से स्वस्थ रहिए। नियोजन एवं योग्यता से संबंधित सभी अभिलेख कागजातों की छायाप्रति प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी के द्वारा अभिप्रमाणित कर प्रखंड कार्यालय में सुरक्षित फिर रख लिया जाएगा। लेकिन अभी हम लोगों की जो बात चल रही है काउंसलिंग को लेकर के, कि वहां पर ओरिजिनल जो आपके पास में सर्टिफिकेट है उसको रख लिया जाएगा, प्रमाण पत्र को रख लिया जाएगा, उसके बारे में भी मैं चर्चा करूंगा। नियोजन नहीं करने वाले नियोजन इकाई के विरुद्ध कार्रवाई होगी, ये इसमें भी लिखा हुआ है। हम लोग कार्रवाई करवाने के लिए आगे जरूर आएंगे। सरकार के द्वारा निर्धारित तिथि तथा निर्धारित नियोजन प्रक्रिया के अनुसार बिना किसी उचित कारण के नियोजन इकाई के द्वारा शिक्षक नियोजन नहीं करने पर इससे बच्चों को शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 तथा उनके संवैधानिक दायित्वों का उल्लेख माना जाएगा और इसके लिए दोषी प्राधिकार, पदाधिकारी तथा नगर पंचायत के प्रतिनिधि के विरुद्ध बिहार नगरपालिका अधिनियम 2007 के सुसंगत धाराओं के अंतर्गत आवश्यक कार्रवाई की जाएगी, जिसके बारे में हमारे प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह जी ने पहले ही चर्चा कर दिया था कि यदि कोई नियोजन इकाई ससमय कार्य पूरा नहीं करती है तो अधिनियम 2007 के सुसंगत धाराओं के अंतर्गत उनके ऊपर में जो आवश्यक कार्रवाई होगी वह किया जाएगा। साथियों, यहाँ पर शारीरिक शिक्षा आर्ट कार्य विषय के लिए अनुदेशक का नियोजन जो होता है उसके बारे में भी कई साथी हमसे पूछ रहे थे, तो देखिए क्या लिखा हुआ है। मध्य विद्यालयों में शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्थ्य अनुदेशक आर्ट संगीत एवं ललित कला अनुदेशक तथा कार्य अनुदेशक का नियोजन किया जाएगा। अर्हता उनका क्या होना चाहिए? अनुदेशक शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्थ्य किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से मैट्रिक परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए, किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड या विश्वविद्यालय से शारीरिक शिक्षा में सर्टिफिकेट, डिप्लोमा या डिग्री होना चाहिए। यदि डिप्लोमा भी है आपके पास में तो शारीरिक शिक्षक आप बन सकते हैं, संगीत के शिक्षक आप बन सकते हैं, आर्ट के शिक्षक मतलब ड्राइंग के शिक्षक आप बन सकते हैं। तो आप देख लीजिए साथियों, आप सभी हमसे पूछ रहे थे। देखिए संगीत के लिए फिर नीचे कह रहा है कि ललित कला संगीत किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड, वही है सेम टू सेम इसी प्रकार से ही सभी में होगा, क्योंकि इसमें कोई बीएड की बात नहीं होती है। आपके पास में डिग्री, डिप्लोमा कुछ भी होगा तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अनुकंपा के आधार पर नियोजन, इस सब के बारे में हमें चर्चा नहीं करनी है। प्रमाण पत्रों की जांच देखिए, ये बहुत महत्वपूर्ण है। नियोजन पदाधिकारी के द्वारा शिक्षा विभाग के पदाधिकारियों के सहयोग से नियोजित शिक्षकों, अनुदेशकों के शैक्षणिक प्रशैक्षणिक एवं अन्य प्रमाण पत्रों की यथा आवश्यक जांच करा ली जाएगी। प्रमाण पत्र जाली या गलत पाए जाने की स्थिति में नियोजन पदाधिकारी के द्वारा नियोजन रद्द कर दिया जाएगा। तो क्यों जाएंगे भाई, पहले ही हट जाइए। यदि आपके पास में गलत सर्टिफिकेट है तो रद्द हो जाएंगे, तो उससे पहले ही हट जाइए। आवश्यक कानूनी कार्रवाई भी की जाएगी। समय पर प्रमाण पत्रों की जांच करा लेना नियोजन पदाधिकारी की जवाबदेही होगी। समय पर यदि वो नहीं कराएंगे जांच तो उनकी जवाबदेही होगी, फिर उनके ऊपर भी कार्रवाई किया जाएगा। साथियों, यहाँ पर तनख्वाह के बारे में कुछ लिखा गया है। नियोजित शिक्षकों की सेवा शर्तों के अनुसार नियम वेतन कैसा क्या होगा, तो देखिए इसके अनुसार जो है वह दिया गया है। ये 2012 का है कि प्रशिक्षित शिक्षक बेसिक ग्रेड वाले को 7000 प्रति माह, प्रति माह, अप्रशिक्षित शिक्षक बेसिक को 6000। तो अब तो अप्रशिक्षित कोई है ही नहीं। उधर देख लीजिए प्रशिक्षित जो स्नातक ग्रेड में जा रहे हैं वो 8000 यहाँ पर लिखा हुआ है। लेकिन अब जो होगी बहाली उसमें इस, इस तरह का वेतन आपको नहीं देखने को मिलेगा, इससे ऊपर ही आप सभी को वेतन दिखेगा। और मुझे जहां तक लग रहा है कि आपको 18 से 22, 23 या 25 के आसपास आपको देखने को मिल सकता है। इस नियमावली के अधीन नियोजित नगर प्रारंभिक शिक्षकों एवं अनुदेशकों के अन्य किसी प्रकार का भत्ता या महंगाई भत्ता, आवास भत्ता, चिकित्सा भत्ता, परिवहन भत्ता आदि दे नहीं होगा। ये 2012 नियमावली में है, लेकिन अभी जो है वह सब कुछ दिया जा रहा है, चाहे वो कोई भी भत्ता हो दिया जा रहा है। वेतन में बढ़ोतरी भी होता रहता है, आप सभी को पता है। तो वेतन तो जब ही मिलेगा जब आप शिक्षक बनेंगे तभी ना। अभी पहले शिक्षक बन जाइए, उसके ऊपर में वेतन के ऊपर में भी वीडियो लाएंगे आप सभी के बीच में। पहले एकजुटता के साथ स्कूल में चलिए, अपना योगदान दीजिए, बच्चों को पढ़ाइए, बिहार के भविष्य को आगे बढ़ाइए। उसके बाद वेतन तो मिलता ही रहेगा। आप सभी को पता है कि शिक्षा मित्र पे कार्य करने वाले हमारे भाई बहन जितने भी हैं, 1500 पे कार्य किए थे शिक्षा मित्र के रूप में, और आज वह इकतीस हजार रुपया उठा रहे हैं। उनको कोई भी टीटी का प्रमाण पत्र नहीं इकट्ठा करना पड़ा था या कोई भी शिक्षक पात्रता परीक्षा इस प्रकार की नहीं देनी पड़ी थी, ना कोई प्रशिक्षण इस प्रकार का उस समय था। तो कोई बात नहीं, समय के अनुसार बदलाव तो होता ही रहता है साथियों, तो आप लोग इसमें घबराइएगा नहीं। तो देखिए इस प्रकार से जो भी था महत्वपूर्ण बातें मैंने आप सभी के बीच में रखा। प्रोन्नति सबके ऊपर में भी है, इसके ऊपर मैं क्यों चर्चा करूं अभी, जब तक आप लोग स्कूल में नहीं पहुंचते हैं तब तक इसके ऊपर में चर्चा करना बेकार है, तो इसलिए इसके ऊपर में कोई चर्चा नहीं किया जाएगा। छुट्टी भी मिलेगी उसके ऊपर भी चर्चा किया गया इसमें, लेकिन उसके ऊपर भी हम चर्चा नहीं करेंगे। वेतन का भुगतान कैसे किया जाएगा, भुगतान तो देख लीजिए इसमें कुछ ऐसा लिखा हुआ है, लेकिन उसका भी अब सब कुछ बदल गया है। देखिए बीच बीच में इस पर क्या हुआ है साथियों, मैं आपको एक बार और बता देना चाहता हूं कि हमारे प्राथमिक शिक्षा निदेशक जी ने एक बार फेसबुक के माध्यम से आप सभी को बताया था कि 2015 का जो नियमावली क्या था, संशोधित किया गया था, उसके अकॉर्डिंग कैंप लगाया जाएगा। ये 2012 के अकॉर्डिंग कैंप या काउंसलिंग की बात नहीं कर रहे हैं, वो 2015 में ऐसा प्रावधान उसमें लाया गया था कि कैंप के माध्यम से बहाली हुई थी। तो कैंप के माध्यम से बहाली होगी, उसमें कोई दोहराई वाली बात नहीं है। लेकिन आप लोगों के मन में जो एक बात है कि ऑनलाइन काउंसलिंग, ऑनलाइन कुछ भी नहीं होगा, सब कुछ ऑफलाइन होगा। आप सभी को ब्लॉक किया जिला में बुलाया जाएगा। आप सभी साथी प्रमाण पत्र इकट्ठा करके रख लीजिए। इसके ऊपर में भी मैं वीडियो लाने वाला हूं, जल्दी ही लाऊंगा कि क्या-क्या आपके पास में करंट में अभी फिलहाल में तत्काल प्रमाण पत्र होनी चाहिए, उसके ऊपर भी मैं वीडियो लेकर के जरूर आऊंगा। लेकिन ये 2012 का नियमावली था, इसको मैं इसलिए लाया आप सभी के बीच में क्योंकि कई सारे अभ्यर्थी कुछ भी बोल देते थे कि जहां पर महिला अभ्यर्थी नहीं है वहां पर पुरुष अभ्यर्थी को लिया जाएगा। ऐसा इस नियमावली में आपने कहीं भी नहीं देखा होगा, इसमें कहीं भी ऐसा जिक्र नहीं किया गया है। लेकिन जो भी है सभी के लिए अपनी अपनी जो है वह सभी के लिए मांग जो है वह छूट है, अपना मांग कर सकते हैं, जैसे भी मांग हो आपकी, जहां तक आपकी भलाई हो उसमें हम सभी आपके साथ में हैं। कोई किसी से द्वेष भावना नहीं रखता है, ना रखना चाहिए साथियों। जो होगा आप सभी के लिए अच्छा होगा। तो साथियों ये वीडियो बहुत लंबी हो गई है, इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कर दीजिएगा। ये 2012 नियमावली था। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। सधन्यवाद मित्रों।
इस तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें। इस तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें।